दोस्तों, पूरी दुनिया में ये जो Covid 19 यानी कि कोरोना चल रहा है, ये एक नहीं बल्कि दो महामारी है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको लगता है कि ये एक ही है, ऐसा नहीं, ये दो महामारी है। एक Covid 19 अमीरों के लिए और एक Covid 19 गरीबों के लिए। जी हाँ दोस्तों, आपको कुछ अटपटा लग रहा होगा, लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से ये दो महामारी हैं जो पूरे वर्ल्ड में चल रही हैं। और इस वीडियो को देखने के बाद मेरा आपसे वादा है कि आपको कंफर्म हो जाएगा कि आपको कोरोना ख़तरनाक होगा या नहीं होगा। इसका मतलब आप कितने सेफ़ हैं और कितने अनसेफ हैं, ये वीडियो देखने के बाद आपको 100% पता चल जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। दोस्तों, last year World Bank group ने दुनिया भर में डेवलपमेंट पॉलिसी के डिस्कशन के लिए Covid 19 रिलेटेड एक रिसर्च कराई थी और ये research John Hopkins University study ने की थी, जिसका टॉपिक था mortality Covid 19 rich and poor country, a tale of two pandemics. दोस्तों, ये रिसर्च 160 कंट्रीज़ का पूरा डेटा स्टडी कर कर बनाया गया था और ये रिसर्च 35 पेजेस का है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप इसको पढ़ना जरूर। दोस्तों, ये रिसर्च स्टडी बड़ी कमाल की है और इसके तथ्य बड़े चौंकाने वाले हैं, पर इससे ज़्यादा कमाल की बात यह है कि इस रिसर्च स्टडी को, जो कि इतनी इंपॉर्टेंट है, इसको आज तक किसी भी मीडिया प्लेटफॉर्म को ना डिस्कस किया गया और ना ही कभी कहीं बताया गया। इस रिसर्च स्टडी का सबसे चौंकाने वाला पहलू ये है कि जितने भी अमीर देश हैं, मीन्स जो डेवलप्ड कंट्री हैं, अमीर देश है, वहाँ पर कोरोना की सबसे ज़्यादा मौत हुई है और जितने भी गरीब देश हैं वहाँ पर कोरोना की मौत बिल्कुल थोड़ी सी हुई है। मीन्स जहाँ पर बिजनेस हो सकता है बहुत तगड़ा, वहाँ पर कोरोना की सबसे ज़्यादा मौतें, और जहाँ पर बिजनेस नहीं हो सकता, जो गरीब देश हैं, वहाँ पर कोरोना से हुई मौतें बिल्कुल ना के बराबर हैं। दोस्तों, इस चार्ट में आप देख रहे हैं कि ये टॉप की 5 कंट्रीज़ हैं, जैसे यूएस है, इटली है, यूके है, स्पेन है और फ्रांस। ये पांचों कंट्रीज़ जो है medical facilities wise developed and developing countries हैं। और दोस्तों, आपको ये सुनकर आश्चर्य होगा कि इन पांच कंट्री में सबसे ज़्यादा मौत कोरोना से हुई है और ये सारी कंट्रियां वेल इक्विप्ड मेडिकल फैसिलिटीज़ हैं, उसके बावजूद यहाँ कोरोना की सबसे ज़्यादा मौतें हुई हैं। दोस्तों, ये जो पांच कंट्री मैंने बताई हैं, इनकी पॉपुलेशन वर्ल्ड की टोटल पॉपुलेशन का केवल 7.5% है, लेकिन यहाँ पर जो मौतें हुई हैं, वर्ल्ड में जितनी भी मौतें कोरोना से हुई हैं, Covid से हुई हैं, उसके 65% मौतें इन कंट्रीज़ में हैं। पॉपुलेशन कितनी है? टोटल वर्ल्ड की पॉपुलेशन की केवल 7.5%, लेकिन टोटल जितनी मौतें भी वर्ल्ड में हुई हैं कोरोना से, उसके 65% मौतें सिर्फ इन पांच कंट्रीज़ में हैं। इसका मतलब जितनी ज़्यादा डेवलप्ड कंट्री, इसका मतलब जितनी ज़्यादा पैसे वाली कंट्री, इसका मतलब जितनी ज़्यादा इंटेलिजेंट पढ़े लिखे लोगों की कंट्री पैसे वाली, उतनी ज़्यादा मौत। इसको देख के तो यही लगता है कि ये भारत गरीब और किसान वाला देश ही अच्छा है, कम से कम यहाँ पर भाईचारा तो था। लेकिन साइंस के नाम पर, डेवलपमेंट के नाम पर, वेस्टर्न कल्चर के नाम पर हमने सब कुछ बर्बाद करके रख दिया और आज इस वर्ल्ड को इस कगार पर ले आए कि ऑक्सीजन के लिए भी तड़पना पड़ रहा है। <laughs> क्या आपको लगता है कि यहाँ पर पढ़े लिखे लोग हैं और पढ़े लिखे लोगों ने कुछ अच्छा काम किया है। दोस्तों, अब आप ये ग्राफ देखिए, इस ग्राफ से आपको पता लगेगा कि कोविड नाइन्टीन कितना इंटेलिजेंट है। जी हाँ दोस्तों, ये इतना इंटेलिजेंट है कि इसने अमीर देशों में ज़बरदस्त तबाही मचाई, लेकिन जितने भी गरीब देश हैं वहाँ ये कुछ नहीं कर पाया। मीन्स आप देख रहे होंगे कि जितने भी गरीब देश हैं उसमें बहुत ही स्लो नीचे धीरे धीरे है, लेकिन जितने भी अमीर देश हैं वो देखिए उसमें बिल्कुल ग्राफ चढ़ता हुआ जा रहा है कि कितना खतरनाक हो रहा है वो। दोस्तों, मैं आपको एक और चार्ट दिखाता हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि कोविड नाइन्टीन कितना पढ़ा लिखा है। मुझे लगता है कि वर्ल्ड की टॉप यूनिवर्सिटी से उसने एमबीए किया है, क्योंकि उसको पता है कि मुझे कहाँ टारगेट करना है, किस क्लाइंट को टारगेट करना है, किस कैटेगरी को टारगेट करना है। अब इस चार्ट पर नज़र डालें तो आपको पता चलेगा कि कोरोना कितना ज़बरदस्त बिजनेस माइंडेड है। दोस्तों, इस वर्ल्ड में जितनी भी मौतें कोरोना से हुई हैं, इस चार्ट में उनको चार कैटेगरी में बांटा गया है। मीन्स टोटल जितनी भी डेथ है कोरोना से उसको चार कैटेगरी में बांटा गया है। पहली कैटेगरी है हायर इनकम क्लास, दूसरी कैटेगरी है अपर मिडिल इनकम क्लास, तीसरी कैटेगरी है लोअर मिडिल इनकम क्लास और चौथी कैटेगरी है लोअर इनकम क्लास। तो सबसे पहले देखिए कि ये जो वर्ल्ड की हायर इनकम क्लास है, हायर इनकम क्लास में 78.9% मौतें कोरोना से हुई हैं। मीन्स वर्ल्ड में जितनी भी टोटल मौत हुई है उसका 78.9 यानी कि 79% मौतें हायर इनकम क्लास कैटेगरी में हुई हैं। दोस्तों, ये बहुत चौंकाने वाले आंकड़े हैं। उसके बाद 17.8 यानी कि 18% मौतें अपर मिडिल इनकम क्लास में है, जो कि अपर मिडिल क्लास है, अपर मिडिल इनकम क्लास है, उसमें करीब 18% मौत हुई है। और दोस्तों, अगर आप लोअर मिडिल इनकम और लोअर इनकम क्लास से हैं तो आपको ये जानकर बहुत खुशी होगी कि लोअर मिडिल इनकम क्लास में कोरोना से सिर्फ 3.1% मौत हुई है। जी हाँ दोस्तों, लोअर मिडिल इनकम क्लास में 3.1% केवल मौत कोरोना से हुई है। और उसके बाद लोअर इनकम क्लास में केवल 0.2%, जी हाँ दोस्तों, लोअर इनकम क्लास में 0.2% मौतें और हायर इनकम क्लास में 79% मौतें। तो दोस्तों, अगर आप लोअर इनकम क्लास से हैं तो फिर आपको घबराने वाली बात नहीं है, आपको डरने की जरूरत नहीं है, आपको खुश होना चाहिए कि Covid आपके लिए ज़्यादा खतरनाक नहीं होगा। लेकिन अगर आप हायर इनकम क्लास से हैं तो फिर आपको सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि Covid फिर आपके लिए बहुत खतरनाक होने वाला है। लेकिन दोस्तों, आपको किसी को भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, चाहे आप लोअर इनकम क्लास से हों चाहे आप हायर इनकम क्लास से हैं। अगर आप एक काम कर लें तो आपको Covid कुछ नहीं कर सकता और आप बिल्कुल ठीक और बिल्कुल स्वस्थ रहेंगे। अब ये एक काम क्या है, ये आपको पता लगेगा कल मेरी आने वाली वीडियो में कि आप क्या ऐसा काम करें ताकि आपको Covid परेशान ना करे। तो दोस्तों, इस वीडियो में आपने जाना कि किस तरह से कोविड नाइन्टीन दो तरह की महामारी है पूरे वर्ल्ड में, एक अमीरों के लिए और एक गरीबों के लिए। अमीरों को 79% तक उसने इफेक्ट किया है और मौतें हुई हैं, और गरीब देशों में और गरीब लोगों में केवल और केवल 0.2%। दोस्तों, मेरा उद्देश्य मेडिकल साइंस को फॉलो करना है, मेडिकल साइंस को मानना है, लेकिन मेडिकल इंडस्ट्री को एक्सपोज करना है।
मेडिकल साइंस के नाम पर जिस तरह से मेडिकल इंडस्ट्री ने लूट मचा रखी है, लोगों को बेवकूफ़ बनाकर, उसके अगेंस्ट खड़ा होना ही मेरा उद्देश्य है। जो ब्लड प्रेशर और डायबिटीज़ आपकी कुछ ही दिनों में बिना दवाई के केवल डाइट से ठीक हो सकती है, उन बीमारियों को मेडिकल इंडस्ट्री पूरी ज़िंदगी आपको दवा खिलाता है और लास्ट में जाकर उसी बीमारी से आपकी मौत होती है। मेरी लड़ाई इसके खिलाफ है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखें। अच्छी लगे या बुरी लगे, मीन्स आपको लाइक या डिसलाइक ज़रूर करना है। अगर आप डिसलाइक भी करते हैं तो मुझे बुरा नहीं लगता है, मुझे पता चलता है कि मैं सही काम कर रहा हूँ या गलत कर रहा हूँ या आप क्या चाहते हैं। लेकिन कुछ करें ज़रूर। अब समय आ गया है कि आपको कुछ करना है, चुपचाप बैठना नहीं है। जल्दी मिलता हूँ, तब तक आप अपना और अपने परिवार का ख्याल रखिए। डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। जिस तरह से ये मीडिया आपको डरा रही है, आप डरिए मत, क्योंकि जैसे ही आप डरते हैं आपकी इम्यूनिटी 40% डाउन हो जाती है और जैसी आपकी इम्यूनिटी डाउन होती है तो कोरोना नहीं, Covid नहीं, कोई भी वायरस आप पर अटैक कर सकता है और आपकी तबीयत बिगड़ सकती है। इसलिए डरना नहीं है, स्वस्थ रहना है और सतर्क रहना है। जल्दी मिलता हूँ, तब तक नमस्कार।